क्या आप भारतीय सेना, नौसेना या वायुसेना में एक अफसर बनना चाहते हैं? फिर आपको पास करना होगा एक सबसे कठिन इंटरव्यू, SSB। लेकिन डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको बताएंगे SSB interview की तैयारी का हर वो राज जो आपको उसको क्रैक करने में मदद करेगा, बहुत ही सरल और आसान भाषा में। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस बेहद खास वीडियो में। अगर आप भी एक ऑफिसर बनने का सपना देख रहे हैं और SSB interview की तैयारी कर रहे हैं तो आप सही जगह पर हैं। आज हम बात करेंगे SSB interview के उन 5 दिनों के सफर के बारे में जो आपके कैरियर का सबसे महत्वपूर्ण कदम साबित हो सकता है। लेकिन उससे पहले जानते हैं कि SSB interview आखिर है क्या। SSB यानी सर्विस सिलेक्शन बोर्ड का वो इंटरव्यू उन सभी कैंडिडेट्स के लिए होता है जो भारतीय सेना, वायुसेना या नौसेना में अफसर बनना चाहते हैं। यह 5 दिन का वो प्रोसेस है जिसमें आपकी मानसिक, शारीरिक और सामाजिक स्किल्स की जांच होती है। इसे क्लियर करने के बाद ही आप ऑफिसर ट्रेनिंग के लिए सिलेक्ट हो सकते हैं। अब बात आती है कि SSB interview के ये 5 दिन कैसे होते हैं। चलिए एक एक करके जानते हैं। कल्पना कीजिए आप अपने बैग के साथ ट्रेन से उतरते हैं और वहां आपका स्वागत एक SSB ऑफिसर करता है एमसीओ पर। आपके साथ अन्य उम्मीदवार भी होते हैं, कुछ बहुत ही नर्वस होते हैं, कुछ बहुत ही एक्साइटेड होते हैं। अगले 5 दिन आपको एक नई चुनौती का सामना करना होगा। SSB सेंटर पहुंचते ही आपको सबसे पहले आपके ग्रुप में बांटा जाता है और शुरू होता है आपका पहला दिन, डे 1, स्क्रीनिंग टेस्ट, जिसको आप कह सकते हैं छटनी परीक्षा। पहला दिन बेहद महत्वपूर्ण होता है। इस दिन का सबसे पहला टेस्ट होता है स्क्रीनिंग टेस्ट। इसके दो मुख्य हिस्से होते हैं, OIR test, officer intelligence rating test, और PPDT, picture perception and discussion test. पहले आपसे कुछ वर्बल और नॉन वर्बल क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, फिर आपको एक धुंधली तस्वीर दिखाई जाएगी। इस तस्वीर पर आपको एक कहानी बनानी होगी और फिर इसे ग्रुप में डिस्कस करना होगा। याद रखें, इस दिन सिर्फ वही उम्मीदवार अगले 4 दिनों के लिए चुने जाते हैं जो स्क्रीनिंग टेस्ट में पास होते हैं। यह दिन थोड़ा कठिन हो सकता है क्योंकि कई कैंडिडेट्स पहले ही दिन में बाहर हो जाते हैं। लगभग 400 में से 370 बाहर हो जाते हैं। डे 2, साइकोलॉजी टेस्ट, मनोविज्ञान की परीक्षा।
दूसरे दिन की शुरुआत होती है मनोवैज्ञानिक टेस्ट से। इसके 4 मुख्य हिस्से होते हैं। पहला, टैट, थीमेटिक एप्रिसिएशन टेस्ट। आपको एक के बाद एक तस्वीर दिखाई जाती है, लगभग 11 तस्वीर दिखाई जाएंगी। हर तस्वीर के लिए आपको 4 मिनट मिलेंगे जिसको एक कहानी लिखनी होगी। आखिरी तस्वीर, 12वीं तस्वीर आपको खाली दिखाई जाएगी, उस पर आप अपने मन की कहानी लिख सकते हैं। दूसरा, वैट, वर्ड एसोसिएशन टेस्ट। यहां पर आपको 60 शब्द दिए जाएंगे। हर एक शब्द के लिए 15 सेकंड मिलेगा। उस 15 सेकंड में आपको एक वर्ड पे एक सेंटेंस लिखना होगा। Third, SRT, situation reaction test. यहाँ पे आपको 60 सिचुएशंस दी जाएंगी। एक सिचुएशन के लिए आपको 15 सेकंड मिलेगा और उस पर आपको लिखना पड़ेगा कि आप उन परिस्थितियों में क्या करेंगे। फोर्थ, सेल्फ डिस्क्रिप्शन टेस्ट। इसमें आपको अपने खुद के बारे में लिखना होगा। क्वेश्चंस इस प्रकार के हो सकते हैं: what your parents thinks about you, what teachers thinks about you, what you thinks about you and what your friends thinks about you. ये सारे टेस्ट आपके मानसिक संतुलन, निर्णय क्षमता और सिचुएशन हैंडलिंग की योग्यता को परखते हैं। तीसरा दिन आता है ग्रुप टेस्ट, जिन्हें जीजीओ टास्क कहते हैं। इसमें 9 अलग अलग गतिविधियां होती हैं। पहला, ग्रुप डिस्कशन, जिसमें आपको एक टॉपिक पर बहस करनी होती है। दूसरा, ग्रुप प्लानिंग एक्सरसाइज। इसमें आपको एक इमेजिनरी सिचुएशन दी जाती है कि आपको कहीं पर 9 बजे रिपोर्ट करना है और 8:30 बजे यहाँ पर बम फटने वाला है और आप सभी 4 दोस्त हैं। आपको अलग अलग किस तरीके से आप सिचुएशन को हैंडल करेंगे वो आपको पूरा प्लान करना होता है।
To Shivpur. One of them will get down off the vehicle at the Phoolgarh and get the purse back from the Magar Lake. Subsequently, all of them will meet at the dhaba before 5:15 p.m.
Third, progressive group task. इसमें आपको ग्रुप को अलग अलग टास्क दिए जाते हैं। फोर्थ, हाफ ग्रुप टास्क, इसको HGT भी बोलते हैं। इसमें आपके ग्रुप को हाफ हाफ पार्ट में डिवाइड कर दिया जाएगा और टास्क दिए जाएंगे। फिफ्थ, लेक्चरेट। लेक्चरेट में आपको 2 टॉपिक दिए जाएंगे, एक इजी एक हार्ड। आपको चूज करना होता है, जो भी टॉपिक आप चूज कर सकते हैं। इसके लिए आपको करंट अफेयर की तैयारी अच्छी रखनी पड़ती है और वहां पर उस टॉपिक को आपको डिलीवर करना होता है और बहुत ही अच्छे से बोलना होता है। 6, individual obstacles. इसमें आपको इंडिविजुअली यानी एक इंसान सारे टास्क को कंप्लीट करेगा। ऑब्स्टिकल्स को टायर के बीच में से कूदना, दीवार फांदना, इस तरीके के टास्क आपको एक लिमिटेड टाइम के अंदर करने होते हैं। हर टास्क के नंबर्स होते हैं।
सेवंथ, कमांड टास्क। इसमें आपको कमांड करना होता है टास्क को। एट्थ, स्नेक रेस या ग्रुप ऑब्स्टिकल रेस भी कहते हैं इसको। इसमें आपको ग्रुप को जिताना होता है। अलग अलग ग्रुप को डिवाइड कर दिया जाता है। हर ग्रुप को एक सांप दिया जाता है, नकली सांप, एक गद्दे का सांप बना होता है, मुलायम मुलमुला होता है सांप। उस सांप को आपको किसी भी बाधा या ऑब्स्टिकल टच नहीं करने देना होता और उस बाधा को पार कर देना होता है। कम से कम कुछ लोगों के हाथ में वो सांप हमेशा रहना चाहिए। नाइन्थ, फाइनल ग्रुप टास्क। ये एक फाइनली ग्रुप सबको टास्क मिलता है, कौन सा ग्रुप जीतता है। यहाँ पे आपका इंडिविजुअली नंबर नहीं होता कभी भी, सिर्फ इंडिविजुअली ऑब्स्टिकल्स में आपको अलग अलग जीतने का नंबर मिलता है, बाकी सारे ग्रुप टास्क हैं सारे। इन सारे टास्क में आपकी लीडरशिप क्वालिटी, टीम वर्क और फिजिकल फिटनेस को परखा जाता है। डे 4, पर्सनल इंटरव्यू या व्यक्तिगत साक्षात्कार। चौथा दिन होता है इंटरव्यू का। यहाँ आपसे आपके जीवन, अनुभवों, आपकी सोच और आपके निर्णय लेने की क्षमता के बारे में सवाल पूछे जाते हैं। यह इंटरव्यू बहुत ही सामान्य होता है, लेकिन आपके जवाबों में ईमानदारी और आत्मविश्वास जरूरी है। आपकी पर्सनैलिटी और सोच का सही सबसे बड़ा टेस्ट होता है। डे 5, कॉन्फ्रेंस डे, सम्मेलन। आखिरी दिन होता है कॉन्फ्रेंस डे। इसमें सारे बोर्ड मेंबर्स बैठकर आपकी पूरे परफॉर्मेंस पर चर्चा करते हैं। अगर उन्हें लगता है कि आप एक अच्छा ऑफिसर बन सकते हैं तो आप ssb क्लियर कर जाते हैं। इस दिन का नतीजा आपके हाथों में नहीं, बल्कि आपके पिछले 4 दिनों की मेहनत और ईमानदारी पर निर्भर करता है। अब जानते हैं कि हम किस तरीके से प्रिपेयर कर सकते हैं इसके लिए। अब सवाल आता है कि इस इंटरव्यू की तैयारी कैसे करें। पहला, मानसिक तैयारी। आपका मानसिक संतुलन और धैर्य इस इंटरव्यू में सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। मनोवैज्ञानिक टेस्ट की तैयारी के लिए प्रतिदिन अपनी सोच को स्पष्ट रखें। आप जानें कि आपकी हॉबी क्या है, आपको पसंद क्या है और लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं। आपको अपनी ऑफिसर लाइक क्वालिटी को इंप्रूव करना पड़ेगा। दूसरा, शारीरिक तैयारी। फिटनेस बहुत जरूरी है। आपको कम से कम रोज 3 किलोमीटर रनिंग करनी चाहिए। एक्सरसाइज अच्छी करें और अपनी बॉडी को एक्टिव रखें ताकि आप फिजिकल टास्क को बहुत जल्दी पूरा कर सकें। थर्ड, लीडरशिप और टीम वर्क। जीटो टास्क में आपकी लीडरशिप और टीम के साथ काम करने की क्षमता देखी जाती है। अपनी सोच में लीडरशिप क्वालिटी को बढ़ाएं। अगर आप जॉब कर रहे हैं तो वहां पर लीडर बने। अगर आप स्कूल या कॉलेज लाइफ में हैं तो वह फंक्शन को ऑर्गेनाइज करने की कोशिश करें और हर जगह पर अपनी लीडरशिप क्वालिटी को दिखाएं। फोर्थ, मॉक इंटरव्यू या ग्रुप डिस्कशन। अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स को सुधारने के लिए रोज मॉक इंटरव्यू और ग्रुप डिस्कशन का अभ्यास करें अपने मित्रों के साथ। अगर आपके साथ कोई नहीं है तो आप शीशे को देखकर बात कर सकते हैं, जिससे आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट होता है। पिछले अनुभवों से सीखें। अगर आपने पहले भी ssb दिया है तो अपने अनुभवों को एनालाइज करें और उनमें सुधार लाएं। नहीं तो आप youtube पे सर्च कर सकते हैं ssb के बारे में एक्सपीरियंसेस, तो उन्होंने जो गलती करी है वो आपको गलती नहीं करनी है।
तो दोस्तों, ये था ssb interview के 5 दिनों का सफर। अगर आप इन सभी बातों का ध्यान रखें और मेहनत करें तो कोई कारण नहीं कि आप एक दिन भारतीय सेना, नौसेना या वायुसेना में अफसर ना बने। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर जरूर करें और ऐसे ही जानकारी भरी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।